हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे CLJ versus ZIN full stats plus info, यानी कि cluj वर्सेस ZINITIS के बीच जो ECS ROMANIA T10 का मैच नंबर 21 खेला जाना है। यह मैच जो है 23 जून को ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू से मैं फोकस जो करने हैं प्ले स्टेट पे करने हैं और जो ज़रूरी चीज़ें रहेगी लास्ट टाइम अपडेट और फाइनल टीम, इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना ज़रूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, आपको लिंक से ही आना है। विदाउट लिंक आते हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे, तो आपको लिंक से आना है। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। अगर आप वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो सबसे पहले लाइक भी कर लेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। देखिए cluj की जो टीम है इस सीरीज़ में अब तक 3 मैचेस खेल चुकी है, 2 मैचेस जीते हैं, लास्ट मैच हार के आ रहे हैं। बट क्या स्ट्रॉन्ग टीम है इनके तरफ, जिनके तरफ तरनजीत जैसे प्लेयर्स है वो अकेले 10 के बराबर है। अब देखेंगे सत्विक नाटीगोटला जो है इनके विकेट कीपर बल्लेबाज, ओपनिंग प्लस आपको विकेट कीपिंग दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अच्छे हार्ड हिटिंग भी कर लेते हैं, जिनको आप सीबीसी भी कर सकते हैं अगर ओपनिंग, अ, पहले बल्लेबाजी आती है तो। Taranjit Singh right arm off spinner पहले 2 मैचेस में बॉलिंग नहीं किए थे, बट उन्होंने पहले मैच में जो है अपनी पहली सेंचुरी जो कि वो डिजर्व भी करते थे, वो इनका पहले हाईएस्ट स्कोर 99 था और जो है पहले मैच में ही उन्होंने अपना पहला सेंचुरी भी पूरा किया। और सेकेंड मैच में 31 8 गेंदों में सेकेंड इनिंग्स में इनकी बल्लेबाजी आई थी, ज़्यादा रन थे नहीं। बाकी थर्ड मैच में जब थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम थी तो इन्होंने 6 रन बनाए प्लस 2 ओवर की गेंदबाजी की। तो इससे आपको ये पता चलता है, देखिए ये दोनों मैच जो है वन साइडेड था, यहाँ पे इन्होंने बॉलिंग नहीं किया। इनके जगह पे जो है एक प्लेयर को वो जो कि ऑफ स्पिनर ही है उनको बॉलिंग करवाया जा रहा था। आप यहाँ पे देखेंगे तो वो खिलाड़ी का नाम है, अ, सुमुडू यशस्वी, इनसे ये भी राइट आर्म ऑफ स्पिनर है। तो इस चीज़ को जान लीजिए, अगर सुमुडू यशस्वी 2 ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं तो तरनजीत सिंह के ओवर कटने वाले हैं। सिचुएशन मैटर करता है, अगर ये लोग पहले गेंद बल्लेबाजी करते हैं cluj की टीम, तो यहाँ पे ये जो है अगर 140, 160 के आसपास स्कोर कर देते हैं और सामने वाली टीम कहीं जो है 40-50 रन तक जाते जाते स्ट्रगल कर जाती है, तो इस केस में तरनजीत जीत, अ, तरनजीत सिंह जैसे प्लेयर्स बॉलिंग नहीं करेंगे। ध्यान रखिएगा इस बात को। अगर मैच वन साइडेड जा रहा है, यानी कि वन साइडेड टाइप से ये cluj की टीम जीत रही है, तो इस केस में तरनजीत सिंह बॉलिंग करने के चांस कम है। उस केस में जो है सुमोडो यशस्वी बॉलिंग कर जाएंगे। तो ये कुछ चीज़ें आप अपने माइंड में सेट करके चलेंगे तो आपकी टीम कॉम्बिनेशन भी अच्छे रहेंगे। और जिस तरह की सामने वाली टीम है, मुझे लग रहा है कि अगर कहीं ना कहीं तरनजीत सिंह का इस मैच में भी बॉलिंग करने का डाउट रहेगा, क्योंकि सामने वाली टीम उतनी कुछ खास है नहीं, एक आधे प्लेयर्स हैं जो कि एक आधे प्लेयर से कुछ खास होगा भी नहीं।
तो वैसे बल्लेबाजी अगर पहले आती है तो सीबीसी के एक बेहतरीन ऑप्शन है जिनको आप कर सकते हैं। वासु सैनी इनके टीम के कैप्टन भी हैं और इनका भी वही है कि अगर तरनजीत सिंह जैसे हाल है, बट ये खिलाड़ी फिर भी एक आधे ओवर डालने चाहिए और ये खिलाड़ी भी आपको हार्ड हिटिंग बल्लेबाजी देते हैं। सीबीसी के ये भी एक अच्छे ऑप्शन है। शिवा कुमार पेरियालवर जो कि नंबर चार पे आ रहे हैं और आपको बल्लेबाजी अच्छी खासी करते हुए दिख जाएंगे। खिलाड़ी ठीक ठाक है, पहले बल्लेबाजी आती है तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। सेकेंड इनिंग्स में आप चाहे भी तो आप इनको ड्रॉप करना चाहे तो कर सकते हैं। नवीन चंद्रप्पू हैं, नंबर पाँच छः पे आपको बल्लेबाजी दे रहे हैं। यंग प्लेयर्स है, कुछ खास किए नहीं है, कुछ खास स्टेट्स भी नहीं है। गौरव मिश्रा आपको ज़रूरत पड़ने पे बल्लेबाजी दे देंगे नंबर पाँच से लेकर सात नंबर तक, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी आएगी। लास्ट मैच में देखिए स्ट्रॉन्ग टीम के सामने इन्होंने डेथ ओवर में गेंदबाजी किए थे, बाकी ये ज़्यादातर पावर प्ले के अंदर ही अपने ओवर ख़त्म कर देते हैं। अगर डेथ ओवर में कर रहे हैं तो एक सीबीसी के अच्छे ऑप्शन बन जाएंगे। पीटर सनाका है जो कि पहले मैच में जो हाई स्कोर रन बना था इसमें इनसे बॉलिंग करवाई गई थी और मैंने आपको सेकंड वीडियो में बताया भी था कि पीटर सनाका का बॉलिंग कुछ खास है नहीं। इन्होंने बहुत नो बॉल भी डाले थे तो वहाँ पे जो है फुल टॉस इतने हाई थे कि नो बॉल करा दिए जा रहे थे, तो उतना कुछ लाइन लेंथ है नहीं, इस कारण से इग्नोर कर सकते हैं। बट वही बात है कि अगर हाईएस्ट स्कोर बना लेते हैं ये टीम तो इन लोगों को भी एक आधी ओवर करवाया जा सकता है। इनके जो है मेन बॉलर है रविंद्र आथापट्टू, जो कि पहले मैच में इनको रन पड़ गए थे अठारह रन, इसके बाद लोग इनको इग्नोर कर रहे थे। मैंने ऑडियो में कहा था टेलीग्राम में कि रविंद्र रविंद्र आथापट्टू आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप लास्ट के दो मैचेस देख लीजिए, चार विकेट लेके आ रहे हैं। रजित परेरा के बारे में पहले ही बोल चुका हूँ, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपके सीबीसी पहले बल्लेबाजी हो या सेकंड बल्लेबाजी हो, अगर आप किसी बॉलर को इनके टीम से सीबीसी करना चाहते हैं तो वो रजित परेरा है। बहुत ही शानदार गेंदबाजी, स्पिन गेंदबाजी करते हैं। राणा सिंह है, आर्ची है, ये भी right arm off spinner bowler है। तो देखिए इन लोगों को उसी केस में बॉलिंग करवाया जाएगा जब मैच जो है वन साइडेड टाइप के होंगे तभी, नहीं तो इन लोगों को बॉलिंग करवाने के कम चांस है। सुमोटो यासरी के फिर भी चांस बन रहे हैं, मुझे लग रहा है कि तरनजीत सिंह देखिए जब मैच फंसने वाला रहता है तभी वो गेंदबाजी करते हैं, नहीं तो सुमोटो यासरी ही आपको गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। लास्ट मैच में नहीं किए क्योंकि लास्ट वाला मैच जो था वो कड़ी टक्कर हुई थी, इस केस में इनसे बॉलिंग करवाई गई नहीं क्योंकि इनका उतना कुछ खास वेरिएशन है नहीं इनके अंदर। मैंने इनकी बॉलिंग देखी, ना टर्न है ना ही सही लाइन लेंथ है। हाँ बॉलिंग कर लेते हैं, स्पिनर्स को मारने जाते हैं और विकेट दे के जाते हैं, बस ये एक चीज़ें हैं। तो इन चीज़ों को समझ के चलिएगा। बाकी आप यहाँ से इनके फुल स्टेट देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहें सारे प्लेयर के स्टेट्स यहाँ पे अवेलेबल है। कुछ वैसे प्लेयर्स जो कि स्क्वाड में शामिल होने के बावजूद अभी तक एक भी मैच नहीं खेले, अगर इनमें से कोई प्लेयर्स खेल जाते हैं तो अपने टीम में उनके स्टेट्स वाइज ट्राई करेंगे, अगर स्टेट्स अच्छे नहीं तो डायरेक्टली इग्नोर करके भी जा सकते हैं। वहीं सामने की टीम है ZINITIS की, जो कि पाँच मैचेस के लिए चार मैचेस हार के आ रही है। तो आप इससे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी स्ट्रॉन्ग है, जो पाँच में से मात्र चार मैचेस जो है मात्र एक मैचेस जीते हैं, चार मैचेस हार के आ रहे हैं। इनके तरफ से महेश बर्वे जो है ओपनिंग करते हुए नजर आए हैं ज़्यादातर मैचेस में, यानी कि पाँच में से तीन मैचेस में, जिनमें कि दो में एक मैच में इन्होंने लास्ट वाली मैच में 41 की नॉक, शानदार नॉक खेल के आया। अब अगर आप इस नॉक के बेसिक पे इनको लेना चाहते हैं ले सकते हैं, एज थोड़ी सी ज़्यादा है, मैं अभी के लिए इग्नोर ही करूँगा। सामने गौरव मिश्रा आ रहा था पट्टू जैसे बॉलर के सामने स्ट्रगल कर सकते हैं। सेम शहरियार सोहेल है जो कि पाँच मैचेस में मात्र एक मैचेस में इन्होंने बहुत ही अच्छी पारी खेली थी, चौंतीस पचहत्तर पचहत्तर चौंतीस गेंदों में नॉट आउट पारी। बाकी मैचेस में जो है कुछ खास किए नहीं है। आप इनको चाहे तो ड्रॉप भी कर सकते हैं जीएल में, कोई दिक्कत नहीं है, एसएल में भी ड्रॉप करना चाहते हैं कर सकते हैं। कविशा डेविंडा इनके one of the best players मुझे लगे, और मैं शुरू से ही बोल के आ रहा हूँ कि ये इस सीरीज में ऑलराउंडर प्रदर्शन करेंगे और इन्होंने वही किया है। आपको डेथ ओवर में गेंदबाजी दे रहे हैं, प्लस पावर प्ले के अंदर या तो एक आधे ओवर पावर प्ले में भी दे देंगे और एक आधे ओवर डेथ में भी दे सकते हैं। प्लस इन्होंने अभी तक अच्छी बल्लेबाजी भी की है, लास्ट मैच में से डक गए थे बट गेंदबाजी से इन्होंने तीन विकेट लेके गए थे। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है जिनको आपको टीम में रखना चाहिए। हसिंडू चमिका के बारे में मैं आपको पहले मैच के बाद सेकेंड मैच में एक चीज़ बताई थी कि ये प्लेयर्स भी सेम सुमोडू एस यशस्वी के जैसे ही ये भी प्लेयर है जो सामने वाले टीम में एस यशस्वी है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर। ये प्लेयर्स ऐसे हैं, बल्लेबाजी से इन्होंने अच्छे किए हैं बट गेंदबाजी इन्होंने दो दो ओवर की तो किए हैं। मैं आपको बता दूं कि ये खिलाड़ी ऐसे हैं, इनके भी बॉलिंग में ना कोई वो मतलब कि वेरिएशन है नहीं, कोई लाइन लेंथ है नहीं। तरनजीत सिंह जैसे प्लेयर्स और अगर आप कह लें कि नाडी गोटला जैसे प्लेयर्स अगर रहते हैं सामने तो इनको दो ओवर में पचास रन भी पड़ सकते हैं। ये ऐसे बॉलर है, इकोनॉमी बिल्कुल माइनस होगी, ध्यान रखिएगा। एक बट अगर बाद में आते हैं तरनजीत सिंह वगैरह आउट हो जाते हैं और तब आते हैं तो हो सकता है विकेट लेके जाएंगे, बट अच्छे बैट्समैन के सामने इनको बहुत अच्छी खासी रन पड़ सकती है। इनकी बॉलिंग उतनी कुछ खास है नहीं, बट बल्लेबाजी अभी तक अच्छे की है, इसलिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, बिल्कुल लेने चाहिए। शशि मधुशंका आपका कॉल रहेगा, वैसे अभी तक इन्होंने एवरेज ही किया है। इनके जो बॉलर है ना वो सारे एवरेज ही है, कुछ खास अभी तक किए नहीं है। एक प्लेयर है राजित पुतिन, वो थोड़े बहुत गेंदबाजी ठीक ठाक कर लेते हैं, बाकी मधुशंका भी देखेंगे तो वैसे बल्लेबाजी करने की इनकी क्षमता है, पहले मैच में दिखाए थे, बाकी मैचेस में जो है इस मैच में दो विकेट लिए, बाकी मैचेस में आप देखेंगे बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से फ्लॉप ही हुए। लहरू वटागोडा है जो कि एक आधे ओवर गेंदबाजी आपको दे सकते हैं, उतना कुछ खास प्रदर्शन नहीं है। लास्ट के दो मैचेस में वैसे एक एक विकेट लिए है बट रन भी पड़े हैं। रजित पुतिन है जो कि कंटिन्यू दो दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, जो पहले गेंदबाजी आती है तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये आपको डेथ ओवर में भी गेंदबाजी प्रोवाइड करवाते हैं और लगभग सारे मैचेस में एक एक विकेट निकाले हैं, एक मैच को अगर छोड़ दे तो। चमीडा शंका है जो कि एक मैच में बॉलिंग भी किए थे, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। पसिंडू विंडोला, इस खिलाड़ी को जो है आप ये कह लें कि आप कितनी भी अच्छी बॉलिंग कर लें फिर भी आपको एक ही ओवर मिलेगा, इन ये इनके कैप्टन का कहना है। आप देख लीजिए यहाँ पे इन्होंने अच्छा बॉलिंग किया, आठवां ओवर डाले थे तो इनको तो दसवां ओवर करवा देना चाहिए। अब यहाँ पे देख लीजिए ग्यारह रन दिए, आठवां ओवर डाले तो दसवां ओवर करवा देना चाहिए। यहाँ पे सातवां ओवर में मात्र तेरह रन दिए। जो प्लेयर्स इनके जो है बीस रन दे रहे हैं उनको ही फिर सेकंड वो ओवर भी दिया जा रहा है। तो ये चीज़ें चल रही है। बाकी ये खिलाड़ी जीएल की पिक रहेगी, आप चाहे तो इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी कुमारा वीरा सिंघे हैं, दो मैच खेले हैं, कुछ किए नहीं हैं उतना कुछ खास। नितिन कोंडारपसी हैं, दो मैचेस खेले हैं, कुछ किए नहीं हैं। सुदीप विश्वास थोड़े बहुत ट्राइबल रहेंगे, ये थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, प्लस आपको थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी देंगे। इन लोगों का कुछ श्योरिटी नहीं है। बाकी समंथा राजा कुन्हा तीन मैचेस खेले, सिर्फ फील्डिंग किया है। हसन जुबेरी लास्ट मैच में खेले थे, सिर्फ फील्डिंग करते हुए नजर आए थे। बाकी आप यहाँ से इनके फुल स्टेट देख सकते हैं। जिस भी प्लेयर का देखना चाहे, इस टीम में एक अच्छे प्लेयर्स हैं उपलब्ध, अगर वो खेलते हैं तो फिर वो आपके टीम में आ जाएंगे। अब वो प्लेयर्स कौन से हैं, वो प्लेयर्स है जो भी चार्ली, इनका ध्यान रखना। ये प्लेयर्स जब भी आते हैं आपको ऑलराउंडर वाला काम करके देंगे, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर लेते हैं, खिलाड़ी सब ठीक ठाक है, जब भी खेलेंगे ध्यान रखिएगा। और भी इसी प्रकार से और भी कुछ प्लेयर्स हैं जिनको आप देखना चाहते हैं, यहाँ पे आके देख सकते हैं। अगर खेलते हैं तो उनके स्टेट्स भाई आप अपनी टीम में ट्राई करेंगे, अन्यथा आप उनको स्टेट्स अच्छे नहीं है तो डायरेक्टली आप उनको इग्नोर भी करके जा सकते हैं। बाकी हम चलेंगे अपने डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पे करेंगे। देखिए अभी के लिए मैं विकेट कीपिंग सेक्शन से तीनों प्लेयर्स को ले लिया हूँ, नडीगोटला, एस सोहेल और एच चमिका। बट मैं आपको बता दूँ, अगर आपको इसमें से किसी को ड्रॉप करना है तो आप एस सोहेल पे थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, बट थोड़ा सा रिस्क लेंगे तो वो रिस्क ही रहेगा। बट जीएल में तो आप ये काम कर सकते हैं, बाकी आप एसएल में करें या ना करें, बट ये काम आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एस पेरी अलवर को लेके गया हूँ, लोग एम बर्वे को भी लेके जा सकते हैं, बट मैं जो है एस पेरी और एक स्ट्रॉन्ग टीम के बल्लेबाज के साथ ही जाना पसंद करूँगा। बाकी यहाँ से और ऐसी कुछ खास पिक तो मुझे दिख नहीं रही है। अगर मैच एक्सपेरिमेंट के तौर पे देखा गया तो पी सनाका को फिर एक आधी ओवर गेंदबाजी मिल सकती है। बाकी यहाँ से और मुझे उतना कुछ खास पिक नहीं लग रहे हैं, तो अभी के लिए मैं यहाँ पे एस पेरी अलवर के साथ जा रहा हूँ। आप चाहे तो एम बर्वे को भी ले सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से Basu Sainu, Taranjit Singh, S Madushanka, R Perera, K Devinda और अतापत्तू को मैं ले रहा हूँ। यहाँ पे जो भी चार्ली जब भी खेलेंगे आपके टीम में होने चाहिए, मैं मेरी भी टीम में ज़रूर होंगे। यहाँ से एस विश्वास है, जिन पे अगर आप विश्वास करेंगे तो आप ले सकते हैं, नहीं तो आप इग्नोर करके जा सकते हैं। बाकी यहाँ से जो है आपको अगर किसी को ड्रॉप करना है ऑलराउंडर सेक्शन से, अगर किसी पे रिस्क लेना है तो मैं कहूँगा आप एस मधुशंका पे रिस्क ले सकते हैं। और हो सकता है लास्ट टाइम भी मैं कुछ इस प्रकार की रिस्क ले लूँ, तो ये चीज़ें ध्यान में रखिएगा। ये सारी चीज़ें जो है आपका कॉल रहता है। बाकी यहाँ पे देख लीजिए बॉलिंग सेक्शन से अभी के लिए मैं फ़िलहाल के लिए गौरव मिश्रा को लिया हूँ, बट अगर पहले गेंदबाजी आती है तो ध्यान रखिएगा जो है आर पुतिन एक अच्छे प्लेयर्स है जिनको आप मधुशंका या शहरियार सोहेल के जगह पे ले सकते हैं। इनके अलावा एस यशस्वी अगर वन साइडेड मैच टाइप के हुए तो इस केस में तरनजीत सिंह बॉलिंग नहीं करेंगे, इस केस में एस यशस्वी ही बॉलिंग करेंगे और ये लगभग हाई चांस है। हो सकता है मैं फाइनल टीम में एस यशस्वी को ले लूँ, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। बट यहाँ पे जो है सेफ पिक आर पुथेन और यहाँ पे मधुशंका है, ये सेफ है। थोड़ा सा रिस्क लेना है तो आपको एस यशस्वी को ले सकते हैं और कुछ इस प्रकार से आपकी टीम बन जाएगी। बाकी अभी के लिए मैं बिल्कुल सेफ जा रहा हूँ, ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। मधुशंका को मैं लेके जा रहा हूँ यहाँ पे। मेरी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपको फ़िलहाल तो दिख ही रही होगी। मैं इनके साथ गया हूँ क्योंकि स्ट्रॉन्ग टीम का एडवांटेज है। बाकी आपको बीसी अगर सेफ जाना है तो आप डिवेंडा को कर सकते हैं बीसी। बाकी यहाँ से आपके लिए ऑप्शन है जीएल के लिए एस नाडीगोटला, आर परेरा, इस खिलाड़ी पे ध्यान रखिएगा। गौरव मिश्रा अगर डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं तो इनका भी ध्यान रखिएगा। तो इस मैच में जो है सीबीसी के ज़्यादा ऑप्शन है नहीं। आप यहाँ पे जो है ये तीन प्लेयर्स, ये चार प्लेयर्स, ये पांच प्लेयर्स, ये छठा हो गए जीएल के। इसके बाद आपको चमिका पे थोड़ा बहुत कर लेना है। तो ये कुछ ऑप्शन हैं जिनको आप सीबीसी जीएल में कर सकते हैं बिल्कुल। तो उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ। अगर कुछ हेल्प हुई है सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मैं आपको बता दूँ ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आफ्टर टॉस लाइनअप के बाद ही आएगी टेलीग्राम में, इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.